खबर मध्यप्रदेश के बालाघाट जीले से बालाघाट जीले में बेरुजगारी की समस्या से चिंतित है विधान सभा उपाद्यक्ष बालाघाट जीला ही नहीं इस समय पुरा देश बेरुजगारी की समस्या से तरस्त है सरकारे अपने अपने तरीके से इस समस्य से निपटने के लिए प्रियासरत है बालाघाट जीले में बिरुजगारी का आलम ये है कि यहां के सेकलो लोग आई दिन बड़े शहरों की और पलायन करते दिखाई दे जाते हैं यह मजदूर वर्गा अधिक मजदूरी और निश्चित रोजगार के लिए अन्ने राज्यों के बड़े शहरों में पलायन कर रहे हैं और तेवार के मौके पर वापस आते हैं इसी कड़ी में बालाघाट जीले के लांजी विधानसवा छेतर से विधायक और विधानसवा उपात्यक्ष सूसरी हीना कावरे बालाघाट जीले में व्याप्त बेरिजगारी से खासी चिन्तेत इस विशय पर चर्जा करते भी सूसरी कावरे ने कुछ उपाए भी सुजा जिसका असर आने वाले समय में दिखाई देगा उन्होंने कहा कि प्रदेश सरकार कमलनाजी के नेत्रत्त में रोजगार के साधन उपलब्ध कराने कटी बद्ध है और भी आगे क्या कहा देखे इस रिपोर्ट में बालागाट सुप्रीम पावर हैंटर न्यूज ब्यूरो की रिपोर्ट तो हम लोगों की भी जितने हमारे सभी जन प्रतेनी दिये सबका फोकस रोजगार की तरफ है किस इस्तर पर हम उनको रोजगार उपलब्ध करवा सकते हैं हमारे पढ़े लिखे जो बेरोजगार साथी है या जो कम सिक्षित है जो या फिर असिक्षित है उन लोगों को कैसे हम रोजगार दे सकते हैं, इनकी ओपर हमारा सब का फोकस है, और अभी हम लोगों ने जो है, वो दो-तीन जगा प्रयास भी किया है, यह महिलाओं का सिलाई सेंटर, उन लोगों को उसे बिधाय अपना बतरवाई है, मशीनों के माध्यम से, और आगे उनको पत्तों से जो पत्त निर्मित होती है, उसके लिए मैंने अभी हमारे कलेक्टर को और CEO जिलापनचायत को बोला है, कि आप ऐसी कुछ व्यवस्ता इनको करिए, कि इनकी ट्रेनिंग हम मशीने खरीद के लिए बाहर से, और इनको ट्रेनिंग दे यहां के लोगों को, ताकि व अपना खुद का रोजगार तया ही, और उसके लिए मार्पिट अवेलेबल करवाने की पुरी जवाबदारी प्रशासन की रहेगी, इस तरह से काफी कुछ जगा प्रयास हो भी रहे हैं, और आगे काम चली रहे हैं, तो ये तो वो काम है जो हम लोकल लेवल पर भी कर सकते ह बाकी प्रदेश इस्तर पर आधनी मुख्यमंत्री जी का मैंने आप से कहा ही है कि फोकस है ही, तो उस दिशार में भी जो प्रयास होंगे तो हम पुरी कोशिश करेंगे कि उनका भी लाव हमारे आके येरोरोजगार, बेरोजगारों को मिले